गुड आप्टरून एवरीवन कैसे हैं आप सभी कोई आई होप आप लोग अच्छे होंगे आप लोग का कॉमेंट आता है दोस्तों तो बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग हर वीडियो पे कॉमेंट करते हैं तो इसी तरह कॉमेंट जरूर किया कीजिए खास करके आप ल होपषर के सारे 12 बज गरे हैं यानी कि 5 मिनट फास्ट है हमारी घरी और यहां देख सकते हैं कि गुलू राणी अगेन तेबियत खराब है और आराम मुद्रा में लेटी हुई है सोई हुई है बहुत नीन से तो इसे आराम करने देते और मैं और मम्मी मिलकर काम कर रहे हैं थोड़ा मैं मम्मी का हेल्प कर दे रहा हूँ पापा गए हुए छट पर धूप लराने आज संडे है तो हैपी संडे आप लोगों को यहाँ पे मम्मी लसन छिल रही है सवा किलो मचली लाई थे न में हम लोग तो उसमें कितना पूट लसन चार पांच और मम्मी आज स्पेसल मतलब पहली बार मतलब इससे पिछले बार भी बनाई थी बहुर टेश्टी लगा था आप देख सकते हैं आप गोभी है और फीस है रहू फीस है रहू कोई बुलते हैं कोई रहू बुलते हैं और मैं या थोरा हेल्प कर रहा हूँ फ्राय करके देख सकते हैं एक नंबर है जो वेजिटेरियन है इसकीप कर दिजेगा आप जो नन वेजिटेरियन लवर है तो जरूर देखिएगा मतलब मज़ा आजा था गुभी मचली बिहारी स्टाइल में जो बनने वाला है ना एक नं करना नहीं भूलेगा अगर अच्छी लगी वीडियो तो सब्सक्राइब भी कर लीजेगा तो यह जो क्लिप है ना यह है उसके नेक्स्ट डे की ब्रेकफास्ट टाइम कि यहां पर मैंने मतलब मैं बना ली थी सेंडवीच तो उसके लिए मैंने स्टफिंग रैडी कर लिए है जो कि मैंने यहां पर फिल भी कर दिया आप लोग देख सकते हैं यह रहा रिफाइंड ओयल क्योंकि बटर जो है वो फिनिस हो चुका था यह रहा सेंविच में कर तो मतलब यह मेरे कहां से तीन साल पहले मैंने मांग गाया था फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाइगा ठीकी व वो बर्गर वाला सैसे था तो उसी से हमने काम चलाया क्योंकि सटेंडी हम लोग कहां से लाते सौस तो यह दिर सकती ग्रिल्ड सेंविच बनाता यही था हमारा उस दिन का ब्रेक पास्ट काफी टेंटिंग लग रहा है ना तो यह जो ब्लॉग है ना यह थोड़ा थोड़ा करके तिन चार दिन का ब्लॉग है पुलूरानी गई हुई थी दीन में काम करने के लिए मतलब कुछ काम से बाहर गे थी पपा के साथ और मैं भी ओपीस का काम कर रहा था तो कॉल दीदी का ले नहीं पाया एक्चुली में दीदी का कॉल नहीं था वो था भैगना लालगा य भैगने कि वॉइस रिकॉर्ड करके भीजा वाट्सप और मैं आप लोम को सुनाना चाहते हूँ कि मतलब किस के लिए वो कॉल कर रहा था मेरा नमबर पाता है लेकिन मेरान नंबर से किसको खोज रहा था绝निये मैं दिखाना हूं आपको काल रहा हूँ वोईस रिकॉर्डिंग जो मतलब भेजा था मैं आपको फुल बॉल्यम में सुनाने का कोसिस करता हूं एक वारो सुनी एक वारो सुनी आभी के अभी आभी के अभी दल दी आभी के अभी मामी से बात करना अभी के अभी अभी जल दी तो बताईए दोस्तों क्या मतलब मामा का कोई value नहीं रहा कोई only मामी चाहिए मामा wants मामी रुकावट के लिए खेत हैं तो मेरे हस्बेंट ची का भी एक चैनल है ग्यानमित सन्नी के नेम से जिसमें वो डालते हैं video take related news, unboxing, review यह सब related videos जो है वो डालते हैं तो उस चैनल का link भी आपको मिल जगा description box में तो चेक आउट करना नहीं भूलेगा अगर आपको वीडियो पसंद आ है, knowledgeable वीडियो तो बनाते ही हैं अगर आपके काम की लगे तो देन्स चैनल को subscribe भी कर लेजगा, it's absolutely free तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि यह वाली जो व्लॉग है वो तीन-चार दीन की है तो यह भी उसके next day की breakfast की है, सारी की सारी beauty वाद ब्रेकफास सही चाल हो रही है, तो यह ममी बनाती है चावल के यार्टक हो, चोड़ चोटे pieces में खीर जैसा मतब गरम दूद मे डाल करके उसे बनाती है, चीनी डाल के जो को बहुत ही अम्मी लगता है। तो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि husband जी का जो चैनल ले घ्यान विज सन्नी उसमें वो video बनाते हैं, उसमें मतलब वो जो video बनाते हैं, उसमें बहुत सारी comment आते हैं कि सर मेरा ये problem है, वो problem है, तो please solve कर दीजे, तो बहुत कोई जो है, उसे instagram पर contact करते हैं, तो husband जी वह प्रॉब्लम क्या था डॉलर इस नोट स्वाइंग इन एड्सेंस अकाउंट तो मैं आप लोग को एक चीज बता देती हूं कि मिश्टर जी जो है उनको उनका एक चैनल एग्यान में सनी लिंक विल बी इन देस्क्रिप्शन मॉक्स तो उनको आए दीन मतलब उनकी व्यूवर्स है वो इंस्टाग्राम पर ही उनको डियम करते हैं मैसेज करते हैं कि सर मेरा यह प्रॉब्लम हो रहा है प्लीज सॉल्व किजे एंड यह जो है अगर एक बार इन्हें अगर किसी ने बोल दिया कि सर मुझे यह प्रॉब्लम हो रही है तो यह भाई भी तेंक यू सर, थैंक यू सो मच यह वो बनलब एक डिलेशन मन जाता है उनको भी लगता है कि हमारे जो प्रॉब्लम है उसको प्रायोर्टी दे रहे हैं अपने पुरह लग जाते हैं भीर जाते हैं उसकाम में इसलिए इनको डियम आते रहते हैं कुछ भी इशु होता है कि इनको भी एडसेंस वगराब या यूट्यूब वगराब या कुछ भी टेख टेखनोलोजी रिलेटेट तो यह सॉल्व कर देता है तो अगर आपको भी कोई कंफ्यूजन है कोई दिक्कत हो रही है तेन आप इनके इंस्टाग्राम पे इनको डिम कर सकते हैं सबकी लिंक जो है है तो आए हम लोग एंड अभी लंच अभी बज रहे तीन पापा अचकल लेट से आते हैं टाइमिंग तुरह बढ़ गया है इसलिए चावल बन चुका है मैंने पना दिया और मैंने लहसन भी चिल दिया मैंने कदीमा भी काट दिया कदीमा की रेस्पी मैंने सब्ची कर दि हाग करे सब्सक्राप अभी टेश्टीबिट है हश्वेत जीने यह कि से सीखाया अपनी मॉम से सीखाया है में साथे मम से शीक्रा बहुर टेश्टी neighboring मेरे जगव बाबा जगनात तो इनी को मैं लेके गई थी साथ में, क्यों गई थी वाप आने वाली व्लॉक्स में पता चलेगा, तो चले ठीक है, बहुत भूग लगई है, आप में लंच कर लेती हूँ, और लंच करने के बाद मैं आप से मीरोंगी कब, डिरेक्ट अब शाम में मिलता है, गुड मॉर्नि अगर वो वीडियो नहीं देखा है, जरूर देख लीजेगा, आप लोगका काफी अच्छा रेस्पॉंस आया है उस वीडियो में, तो थैंक्यू सो मच्छ, एंड डॉक्ट ने उसी दिन मुराता है कि आपको फॉल आप्स के लिए 15 डेस में आना पड़ेगा, आफ्टर 15 ड कि टच्छ वूड कितनी किलियर लगड़ी आप लोग देख सकते हैं, तो चले ठीक है, अब निकलते हैं, तो आप से कॉंटेक्ट करेंगे तो दोस्तों, फाइनली हम लोग नाहा ध्वा कर, नास्ता पानी करकर चल दिये हैं, मार्केट की ओर कुछ काम है, जो आप लोग को आने वाले ब्लॉग में पता चलेगा, क्योंकि यहां किसे बता दूँ, दिखाने में जो मज़ा है, सुनाने में नहीं तो नीचे मम्मी और गुलूर आनी आ रही है, आनी कि नेहा, चलिए मैं थोड़ा आप लोग को उसका लुक दिखा देता है, उन दोनों का, क्या हुआ, वहां रुग गई थी, सैप्टी पीन लगा रही थी मम्मी का, और यहां देख सकते हैं, लाजवाब नजारा एक दम, ग्रीनी ग्रीनी यह पूरा, ग्रीन वैली तो नहीं बोल सकते हैं, आप लोगो को मम्मी का लुक ऐसा लगा, जरूर बोलेगा, आज मम्मी तर अदाकारा से कम नहीं लग रही है, गुलूरानी फैल है मम्मी के साने, ने बिटा, हां, हां, टो डाक्टर के यहां गए थे हम लेकिन डाक्टर जो है वो अभी छुटी पढ़ है, वो तेईस तारीक तक चुटी पढ़ है, तो इसके बेंगल शॉप पर यहां पर जो है, काफी कॉश्की बता रहेते हैं, और दाम कम करने बोले तो बीस रुपिया कम कर रहा ता, हम यहां पर यह 120 बोल रहे थे लेकिन इन्होंने बुला था हंड्रेट में दे दूँगा लेकिन आपको के साइट कितना में यह मिलता है प्लीज मुझे जानना है कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईगा एंड चलिए ठीक है इस फ्लोग में पर एंड करते हैं और मिलते हैं नेक जार ही ऐसे मतलब पर्मानेंट वाले फैमली मेंबर है न को कि हमेशा कॉमेंट करते हैं लेकिन में बाकी सब को भी कहना चाहते हूं प्लीज आप लोग कॉमेंट करने में कंजोसी ना कीजिए कॉमेंट जरूर या जिए ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बब बाई झाले आ झाले चाहते हैं जरूर याले आ झाले याली मेंट करते हैं